हेलो दोस्तों, welcome to unique online guru channel. M S Word की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का टॉपिक क्या है दोस्तों, डिज़ाइन टैब में पेज बैकग्राउंड ग्रुप में क्या क्या है, वाटरमार्क, पेज कलर और पेज बॉर्डर। ठीक है दोस्तों, तो वाटरमार्क क्या होता है, जैसे आपके इस पेज पे ये मैटर लिखा हुआ है, ठीक है, तो अगर आप वाटरमार्क कुछ लगाते हैं तो वो कहाँ लिखेगा, इस लिखे हुए मैटर के पीछे। ठीक है, जैसे मान लीजिए हम वाटरमार्क एरो पे क्लिक करेंगे तो इसमें देखिए आपके चार तरीके के वाटरमार्क बाय डिफॉल्ट बने हुए हैं। हमने जैसे ही पहले वाले पे क्लिक किया तो क्या हो गया, कॉन्फिडेंशियल लिख गया, ठीक है, आपका लेफ्ट से राइट की तरफ। ठीक है, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो फिर ये क्या है, ये आपका ऐसे है, एक हॉरिजॉन्टल है, एक वर्टिकल है। ठीक है दोस्तों, ये क्या था, कॉन्फिडेंशियल। इसी तरह do not copy का भी है। पर मान लीजिए आपको ये सब नहीं लगाना है, ठीक है, जो बाय डिफॉल्ट दिया है वो वाटरमार्क हमें नहीं लगाना है, हमें नया वाटरमार्क लगाना है, तो कहाँ आ जाएंगे, यहाँ पे दोस्तों देखिए कस्टम वाटरमार्क पे। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपके सामने ऐसा ही एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ठीक है, पहले पे क्या क्लिक है, नो वाटरमार्क, ठीक, ये रहेगा तो ये सब क्या रहेगा, हाईलाइट नहीं रहेगा, आप इस पर वर्क नहीं कर सकते। पिक्चर वाटरमार्क पे क्लिक करेंगे तो आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी पिक्चर, ठीक है, जो आपके सिस्टम में होगी उसको आप लगा सकते हैं। और टेक्स्ट वाटरमार्क पे आप टेक्स्ट लगा सकते हैं। लैंग्वेज से आप लैंग्वेज चुन सकते हैं और टेक्स्ट में आपको क्या लगाना है, जैसे मान लीजिए हम लगा देते हैं unique online guru, unique online guru, ये हमने लिख दिया। ठीक है, यूनिक ऑनलाइन गुरु। अब आपको जैसे पहले बताया गया है कि आप इसका भी फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, जिस फॉन्ट में जाते हैं उस फॉन्ट में आके आप क्लिक कर दीजिए, उसी फॉन्ट में आपका लग जाएगा वाटरमार्क। साइज आपको अगर कोई प्रिस्क्राइब दी है तो ठीक है, नहीं तो ऑटो छोड़ दीजिए। कलर, कलर आप जो चाहते हैं वो लगा लीजिए। अब लेआउट में डायगोनल रहेगा कि हॉरिजॉन्टल। डायगोनल मतलब आपका ऐसे तिरछे में, ठीक है, और हॉरिजॉन्टल मतलब ऐसे, ठीक है।
डायगोनल मतलब क्या है, इस कोने से उस कोने, और हॉरिजॉन्टल मतलब लेफ्ट से राइट में। हमने अप्लाई कर दिया, ठीक है। देखिए अप्लाई हो गया। डायगोनल पे क्लिक था, हमने अप्लाई करके क्लोज कर दिया। तो डायगोनल पे देखिए क्या लिख के आ गया, Unique online guru, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया दोस्तों, वाटरमार्क। अगला क्या है, पेज कलर। जैसे आप लोगों को नाम से ही पता है कि आप पेज को कलर कर सकते हैं, जिस कलर में आप चाहते हैं उस कलर का पेज कर लीजिए। अभी वाइट है, आप ब्लू कर लीजिए, ब्लैक कर लीजिए, ग्रे कर लीजिए, येलो कर लीजिए, ग्रीन कर लीजिए, ऑरेंज कर लीजिए, जो कलर आपको सही लगे। हमने रेड कर दिया। तो हमने जितना मैटर लिखा था वो मैटर लिखा हुआ है, Unique online guru भी दिख रहा है, और पेज हमारा किस कलर का हो गया दोस्तों, रेड कलर का, ठीक है। तो हमने अभी क्या सीख लिया, वाटर मार्क लगाना और पेज कलर करना। अब हम लोग तीसरा टॉपिक का पढ़ेंगे, पेज बॉर्डर। पेज बॉर्डर क्या होता है, आपके पेज में बगल बगल बॉर्डर करना, ठीक है। आइए क्लिक करेंगे, देखिए आपका ओपन हो गया page border. Page border none मतलब कोई नहीं, बॉक्स मतलब बॉक्स के स्टाइल का। नन में आते हैं, मान लीजिए आप कोई स्पेशल इसमें भी देना चाहते हैं तो आप उसको करके ओके कर दीजिए। तो देखिए डॉटेड डॉटेड क्या हो गया, हमारा पेज बॉर्डर लग गया। चेंज करना है तो फिर हम चेंज कर सकते हैं, कलर भी आप चेंज कर सकते हैं, बॉर्डर का भी, ब्लू ओके, तो ये ब्लू में लग गया, ठीक है दोस्तों। फिर पेज बॉर्डर में आएंगे, आप बॉक्स बॉक्स वाले पे क्लिक करिए। अब जो आप करेंगे, ये नन है, ये बॉक्स है, ठीक है। देखिए आप लोग को यहाँ प्रीव्यू में देखिए यहाँ चेंजेस दिख रहा होगा। बॉक्स शैडो में शैडो हो जाएगी, थ्री डी में थ्री डी, ठीक है। आते हैं शैडो वाले पे, और इसमें कई दिया है। देखिए दोस्तों आप यहाँ ये क्लिक करिए और ओके करिए, तो देखिए ये जो आपका लगा है बॉर्डर, ये किसके साथ लगा, शैडो के साथ। यहाँ पे देखिए ये शैडो भी दिख रही है आपको और ये आपको बॉर्डर भी दिख रहा है, ठीक है। कस्टम में आएंगे तो आप जो चाहते हैं आप वो लगा सकते हैं, विड्थ यहाँ से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। कस्टम में आ गए, अब आर्ट ओपन कर लीजिए, आपको जो इसमें आर्ट दी है वो लगाना चाहें लगा दीजिए, ओके। देखिए स्टार बन गया आपका, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा क्या था, हमने क्या सीख लिया, वाटरमार्क, पेज कलर और पेज बॉर्डर, ठीक है दोस्तों। आज के लिए इतना ही, thank you very much.